हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Duphaston टेबलेट के बारे में। आ, कई सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि मैडम Duphaston टेबलेट गर्भावस्था के दौरान क्यों दी जाती है, इसका क्या वर्क रहता है, इसी के बारे में हम वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। Duphaston टेबलेट एक हार्मोन्स की टेबलेट होती है जो कि महिला जब भी कंसीव कर लेती है, महिला की कभी पहले इस तरह की हिस्ट्री रही है कि उनको एक आध बार एबॉर्शन हो गया है, बच्चे की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाती है, बीच में जाके बच्चादानी का मुंह खुल जाता है, ब्लीडिंग होने लग जाती है, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो फिर से महिला का मिसकैरेज ना हो, एबॉर्शन ना हो, उससे बचने के लिए हम Duphaston टेबलेट रिकमेंड करते हैं। इसके बाद में जब भी कोई भी महिला की अगर ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है, महिला ने फर्स्ट टाइम कंसीव किया है पर प्रेगनेंसी जैसे डेढ़ दो महीने तीन महीने की हो गई, और अगर पेशेंट इस तरह की कंप्लेंट करती है कि मैडम पेट के निचले हिस्से में काफ़ी दर्द होता है, जो बच्चादानी का मुंह रहता है, सर्विक्स रहती है, वहाँ खिंचाव हो रहा है, कमर में दर्द है और पेट में बार बार दर्द आते हैं, ऐसा लगता है कि मेरा पीरियड आ जाएगा और वाइट डिस्चार्ज जा रहा है, तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स रहती है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स की, जब बॉडी में कमी हो जाती है तो उसके कारण इस तरह की प्रॉब्लम पेशेंट को होने लगती है। तो डॉक्टर आपको Duphaston इसीलिए देते हैं कि एक तो हमारे बच्चे की ग्रोथ अच्छी हो, बच्चादानी का मुंह ना खुले, बच्चादानी हमारी बिल्कुल मजबूत रहे, तो आपका जो बच्चे की ग्रोथ है वो बिल्कुल अच्छे से होगी। अगर बच्चादानी में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो सीधा सीधा हमारे बच्चे की ग्रोथ पे इफेक्ट पड़ता है, इसीलिए डॉक्टर आपको Duphaston टेबलेट रिकमेंड करते हैं। इस टेबलेट को लेना कैसे रहता है, तो ये आपकी कंडीशन पर डिपेंड करता है कि डॉक्टर आपको कितने डोज दे रहे हैं। अगर हम नॉर्मली डोज की बात करें तो एक टेबलेट सुबह खाने के बाद में दे सकते हैं। बहुत सारे पेशेंट को डबल डोज की ज़रूरत रहती है तो एक टेबलेट सुबह और एक शाम को भी दे सकते हैं। और बहुत सारे पेशेंट के केसेस में ऐसा रहता है कि अभी हाल ही में हमको ये भी पता नहीं है कि कंसीव होगा कि नहीं होगा, और आपका पीरियड मिस हो गया, अल्ट्रासाउंड करके देख रहे हैं तो उसमें कहीं भी गेस्टेशनल शेक यानी कि बच्चा नहीं दिखाई दे रहा, सिर्फ बीटा एचसीजी या हम प्रेगनेंसी टेस्ट कर रहे हैं उसमें फ्लेंट लाइन आ रही, तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर थ्री टाइम भी सुबह दोपहर शाम भी दे सकते हैं। ये टेबलेट टेन एम जी में अवेलेबल रहती है। तो ये पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि हमको कितना डोज देना है। इस टेबलेट को हम पूरे नाइन मंथ तक भी दे सकते हैं। प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है। प्रेगनेंसी में इसीलिए देते हैं कि हमारे बच्चे को कोई खतरा ना हो।
इस टेबलेट के अगर हम साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो ये हार्मोन्स की टेबलेट रहती है, तो बहुत सारी महिलाओं के फेस पे एक्ने पिंपल्स हो जाते हैं, बॉडी में थोड़ा गर्मी जैसा फील होता है, इरिटेशन होने लगता है, नोज़े वॉमिटिंग की फीलिंग आती है, इस तरह के साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं। अगर इसमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको बहुत ही ज़्यादा दिखने लगे तो आपको इस टेबलेट को बंद नहीं करना है, तुरंत अपने डॉक्टर से बात करना है। अगर डॉक्टर बोले तो बंद करना है, या डॉक्टर आपका डोज कम कर सकते हैं, या फिर इसको चेंज करके कोई दूसरे सप्लीमेंट आपको दे सकते हैं। आशा करती हूँ Duphaston टेबलेट के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।